Hey guys welcome back to Garam gossip. So आज मैं आपके लिए Rikshawala Part 1 के बारे में रिव्यू और उसके hot scenes के टाइमिंग के बारे में डिटेल आपको बताने वाला हूँ। सो प्लीज़ वीडियो लास्ट तक देखिएगा। पहले हम जाएंगे इसके Castline के ऊपर, उसके बाद डिटेल्स, उसके बाद hot scenes के टाइमिंग के ऊपर और लास्ट में हम डिस्कस करेंगे उसकी basic storyline. So let's come upon Castline. इसमें जेनी जैज ने काम किया है, मानवी चुग ये भी एक्ट्रेस इसमें काम कर रही है। So let's come upon detail. ये रिलीज हुई थी फिफ्टींथ ऑफ जैन 2023 को। इसके टोटल तीन एपिसोड रिलीज हो चुके हैं। इसकी स्टाइल 18 प्लस रोमांस और ड्रामा में आती है। इसका ओ टी टी प्लेटफॉर्म उल्लू है। इसकी लैंग्वेज ऑफ ओरिजिन हिंदी है। इसकी I M D rating not available है और इसकी एवरेज लेंथ एपिसोड की 25 टू 30 मिनट्स पर डिफर करती है। So let's come upon its hot scenes के टाइमिंग के ऊपर। पहला था एपिसोड वन में one minute and seventeen seconds पे रुक्स खंडागले के एक passionate smack lip scene and passionate petting scene दिखाया गया। नेक्स्ट आता है एपिसोड वन में twenty one minutes and forty seconds पे रुक खंडागले का पैशनेट पिटिंग सीन दिखाया गया। नेक्स्ट आता है एपिसोड टू में fourteen minutes and thirteen seconds पे जेनी जैस का एक passionate smack lip scene and passionate petting scene दिखाया गया। नेक्स्ट आता है एपिसोड थ्री में three minutes and thirty seven seconds पे रुक खंडागले का एक पैशनेट पिटिंग सीन दिखाया गया। और लास्ट आता है एपिसोड थ्री में fifteen minutes and fifty one seconds पे मानवी चुग का एक passionate smack lip scene and passionate petting scene दिखाया गया है। So let's come upon its basic story line. So इसकी Storyline बहुत ही ज़्यादा एक अलग टाइप की, हर बार एक उल्लू प्लेटफॉर्म पर एक अलग टाइप की जो Web Series है वो आती है। इस तरह की सेम कास्ट पे ही ये भी एक Web Series आपको देखने के लिए मिलेगी, जहाँ पर एक लड़की एक रिक्शा वाले के साथ प्यार में पड़ जाती है और कैसे उसके घर वाले उसको सपोर्ट करते हैं या नहीं करते, या करने के बाद कुछ प्रॉब्लम्स आ जाते हैं, क्या क्या सिनेरियो के बारे में इसमें बताया गया है वो हम सब इस Web Series में देखने वाले हैं। कैसे जेनी जैज और मानवी चुग का जो रोल है वो अच्छी तरीके से इसमें बताया गया है। पर इसमें ज़्यादा जो बोल्ड Scenes हैं वो जेनी जैज के मिलेंगे। मानवी चुग के सिर्फ एक और दो ही आपको इसमें एक Scenes मिलेंगे। So let's come upon its कहानी शुरू होती है निशा से, जो अपने बॉयफ्रेंड के साथ पहले बहुत ही ज़्यादा खुश होती है, पर एक टाइम ऐसा आ जाता है जहाँ पर निशा को पता चल जाता है कि अपने आप जो बॉयफ्रेंड है वो एक वो एक अलग लड़की के साथ मतलब रुक्स खंडागड़े के साथ अपना टाइम स्पेंड कर रहा है। मतलब वो एक साथ दो दो लड़कियों को डेट कर रहा है। इसको पैसे के लिए रखा है और दूसरे को फ़िज़िकल अपने सेटिस्फैक्शन लाने के लिए। तो वहाँ पर जब उसे समझ आता है तब वो दौड़ती है सुसाइड करने के लिए। तो सुसाइड करते समय जो वहाँ पर जो रिक्शा वाला होता है, वो उसे बचा लेता है और उसे बोलता है कि सुसाइड करने से पहले आप सोच लो कि आपकी लाइफ के बाद, सुसाइड करने के बाद इसका इफ़ेक्ट किस किस पर पड़ेगा। तो ये सब विचार करने के बाद वो एक पॉइंट पे आती है कि मैं क्यों सेक्रीफाइस करूँ खुद को। अब इसके बाद वो अपनी लाइफ जीने लगते हैं, पर जब वो सोती है तब उसको वही सपने आ, आने लगते आने चालू होने हैं कि उसका जो बॉयफ्रेंड है वो अब दूसरे लड़की के साथ टाइम स्पेंड कर रहा है। इसका बहुत ज़्यादा वो स्ट्रेस लेती है और फिर से नदी में कूदने के लिए चली जाती है। तब वहाँ पर सेम रिक्शा वाला आता है और उसकी मदद करता है, उसकी हेल्प करता है मोटिवेट करने के लिए कि तुम सुसाइड मत करो। बाद में वो बहुत ही ज़्यादा उसके करीब हो जाता है कि वो दोनों भी घूमने लगते हैं, दोनों भी एक टाइम स्पेंड करने लगते हैं और एक टाइम पर उस, वो जब मॉल में होती है तब उसका बॉयफ्रेंड, एक्स बॉयफ्रेंड उसे वहाँ पर आता है और उसे छेड़ने लगता है और वीडियो लीक करने की बातें करता है, पर वहाँ पर फिर से वो रिक्शा वाला आता है और उसको डिफेंड करता है और उसको मारता है और पीटता है और वहाँ से वो उस, उसको निकाल के लेके जाता है। कुछ टाइम बीत जाता है जहाँ पर रिक्शा वाला और निशा बहुत ही ज़्यादा अच्छे दोस्त बन जाते फिर से और करीब आने लगते हैं। वहाँ पर उसका जो एक्स बॉयफ्रेंड है वो उसे उन दोनों को टाइम स्पेंड करते हुए देख लेता है। अब वो निशा के जाने के बाद उस रिक्शा वाले को अप्रोच करता है और वो बोलता है कि मैं तेरी मदद कर लेता हूँ क्योंकि लड़कियाँ लड़कियाँ ही होती है, वो फिर से धोखा देगी, जैसे उस अगर वो मेरे साथ टाइम स्पेंड कर रही है, क्या मालूम वो मुझे भी छोड़कर अब तेरे साथ टाइम स्पेंड करने के बाद तेरे को भी छोड़ देगी। और इस मिस कंफ्यूजन में उसको डाल देता है, पर वो बहुत ज़्यादा फर्म रहता है उसके डिसीजंस पर। अब बाद में निशा उसको अपने घर पे इनवाइट करती है और निशा घर पे इनवाइट करने के बाद वो दोनों भी एक साथ टाइम स्पेंड करते हैं अपनी जो छोटी बहन होती है उसके साथ, भांजी के साथ। अब भांजी के साथ टाइम स्पेंड करते करते वो दोनों भी एक दूसरे को छेड़ने लगते हैं, ट्राई करने लगते हैं। जहाँ पर दूसरी साइड पे दिखाया गया कि जेनी जैस जो निशा की भाभी होती है, वो उसका जो रिलेशन है वो एक दूसरे मर्द के साथ चल रहा होता है और वो सब कुछ वहाँ पर कन्फेस करती है कि वो जो उसका जो बंदा है जेनी जैस का। उसने सब कुछ जो बिज़नेस है, जो पति के साथ, पति का जो बिज़नेस है, वो सब इसने ऊपर लेके आया है। अब वो जब जेनी जैस सुनती है तब वो बहुत ही ज़्यादा शौक हो जाती है। अब जब वो घर आती है तो वहाँ पर निशा और रिक्शा वाला जो है उसने उसका इंट्रोडक्शन क्लियर क्लियर किया नहीं था। तब वो दोनों भी टाइम स्पेंड कर रहे होते हैं। जब निशा उसके लिए एक अच्छी सी साड़ी पहन कर आती है, तब वो ज़्यादा उसके तरफ़ अट्रैक्ट होने लगता है। तभी कुछ प्रॉब्लम की वजह से लाइट चली जाती है। अब लाइट चली जाने के बाद निशा चली जाती है फ्यूज़ ढूँढने के लिए। तब जेनी जज उसे बोलती है कि तुम भी उसके पीछे जाओ और उसकी मदद करो, अगर कुछ हो जाए तो प्लीज़ उसको संभाल लेना। अब वो भी उसके पीछे पीछे ढूँढने के लिए चला जाता है। निशा निशा और रिक्शा वाला दोनों भी मिलकर वो फ्यूज़ अच्छा कर लेते हैं और लाइट चली आती है। अब उसी टाइम पर वो दोनों एक दूसरे के इतने पास होते हैं कि वो दोनों एक साथ टाइम दोनों भी स्पेंड करते हैं। स्पेंड टाइम स्पेंड करते टाइम पर उस जेनी जैस को पता चल जाता है कि ये दोनों बहुत ही ज़्यादा करीब आ चुके हैं। अब उनको, उन दोनों को एक दूसरे के पास नहीं इतना आना चाहिए, क्योंकि उनके दोनों के बीच में एक हैसियत का डिफरेंस है, एक औकात का डिफरेंस है। तो वो सोचने लगती है कि वो क्या करे। वो अब आगे का पार्ट में ऐसे दिखाया गया है कि कैसे वो हर पार्ट में कुछ ना कुछ षड्यंत्र रचकर निशा को मना लेती है और बाद में कैसे उस चीज़ को उसके माइंड में भर देती है और उसको अपनी तरफ़ खींच लेके आती है। और इसी में उस फीलिंग के साथ ये पार्ट यहाँ पर ख़त्म हो जाता है। बाकी का तो आपको सब कुछ एआई बता ही देगा। Thank you for watching this video.
Thanks video पूरा देखने के लिए। Next hot and spicy video के लिए कल मिलते हैं। Same time same channel but different subject के साथ। तब तक के लिए good bye and take care.